Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
समण संघ we the people, हम भारत के लोग में जो सभाएँ होती हैं वो पुराने तरीके से होती हैं। पुराना तरीका मतलब जब समण संघ पैदा हुआ, जब समण संघ हमारे महापुरुषों ने, हमारे दादा और दादी, हमारे परदादा और परदादी ने बनाया, बुद्ध से भी पहले। उस समण संघ में, तब इसका नाम खाली संघ हुआ करता था, क्योंकि हम लोग समण हैं इसलिए समण बोलते हैं। समण का मतलब है S C, S T, O B C. तब खाली समण हुआ करता था। तो वहाँ जो सभाएं लगती थीं उनमें ना कोई मुख्य अतिथि होता था, ना अतिथि होता था, ना विशिष्ट अतिथि होता था, ना ही अति विशिष्ट अतिथि होता था, ना ही वहाँ कोई वक्ता होता था, ना मुख्य वक्ता होता था, ना प्रमुख वक्ता होता था, ना ही विशिष्ट वक्ता, ना ही अति विशिष्ट वक्ता या स्पेशल वक्ता होता था। वहाँ कोई आयोजक भी नहीं होता था, ना कोई आयोजक, ना कोई मुख्य आयोजक, ना कोई सह आयोजक, और ना ही कोई संचालक होता था, ना ही मुख्य संचालक और ना ही सह संचालक होता था, ना ही वहाँ कोई की नोट स्पीकर होता था और ना ही वहाँ कोई उद्घाटक होता था। ये सारी बीमारियाँ जितनी भी हैं, पद की, पोस्ट की, प्रतिष्ठा की, मुख्य अतिथि की, प्रधान अतिथि की, संचालक की, और सबसे बड़ी बीमारी अध्यक्षता की, कौन सभा का अध्यक्षता करेगा, कौन अध्यक्ष होगा। ये बीमारियाँ सारी की सारी मनुस्मृति से आई हैं। दरअसल हमारी जो सभाएँ होती थीं समण संघ के अंदर, वो सभाएँ कोई समस्या आई या समस्या ना भी आई तो वो सात दिन में एक बार मिला करते थे। जिस दिन मिला करते थे, जिस दिन मीटिंग करते थे, उस दिन कोई काम नहीं करते थे। तो उस मिलने को, प्रक्रिया को बोलते थे सन्निपात बाहुल। बहुल माने अधिकतर, और सन्नी माने जैसे कहते हैं ना सन्निकट बैठ जा, या उसके सन्निकट बैठा हुआ है, या सन्नी सिन्नो, यो सन्नी सिन्नो वर bodhi मुले, यानी उसके नीचे साथ में। तो सन्निकट का मतलब होता था, सन्निपात का मतलब होता था सम्मेलन, एक साथ बैठना। इस सन्निपात से ही शब्द पड़ा सन्निचर्या, यानी हम चर्या करते थे बैठने की, साथ बैठने की। इस सन्निचर्या से ही शनिचर हो गया और उस शनिचर से शनिचर हो गया, यानी श में बदल गया, और फिर शनिचर से शनिचर हो गया और शनिचर को मनहूस घोषित कर दिया गया, क्योंकि हम लोग इकट्ठे होते थे तो हम लोगों का इकट्ठा होना, हम लोगों का सम्मेलन करना किसी के लिए मनहूस था, किसी के लिए दुखदाई था। जिसके लिए दुखदाई था उसने हम ही को मनहूस करके हमारे इस दिन को मनहूस कर दिया। ये हमारी सन्निपात बाहुल की चर्या हुआ करती थी। तो वो जो सन्निपात बाहुल की चर्या होती थी उसमें लोग इकट्ठे होते थे, सुख दुख बांटते थे, बातचीत करते थे। खेत में दही धान कैसा है, किसी की शादी होनी है, कोई छोटा मोटा झगड़ा हुआ, या कहीं कोई आस पड़ोस में कोई बात हुई, कोई घटना हुई, कोई जानवर परेशान कर रहा है, किसी ने किसी को जानवर ने झपट्टा मारा, कोई घायल हो गया, या कोई समस्या जैसी भी आने वाली है, उन पर चर्चा होती थी। और जो सामूहिक चर्चा होती थी उसमें वो चर्चा सामूहिक रूप से रखी जाती थी। फिर उस पर चर्चा होती थी कि ये समस्या आई है, उस समस्या जो सामूहिक रूप से रखी गई है उस पर कुछ लोगों की राय रखी जाती थी। अगर डिस्प्यूट होता था तो कुछ लोगों को नॉमिनेट किया जाता था कि भाई ये डिस्प्यूट है, ये लोग समझदार हैं, इनके समक्ष ये बात रखेंगे, ये सही तरह से निर्णय करेंगे। ये प्रणाली बहुत बाद तक भी चलती रही। जब हमारी पंचायतें लगती थीं और पंच परमेश्वर हुआ करते थे, यानी पंच परम इसी वर, इसी माने वैज्ञानिक होता है जानकार, पंच माने panchseela से बना हुआ है, पांच सील का यानी पांच लोग, और परम पंच परमेश्वर का मतलब है पर माने जो ज़्यादा जानते हैं, पूरी तरह से जानते हैं। तो इस तरह से पंच परमेश्वर के नाम से भी ये बात तक चलता रहा मामला। तो टोटल मिलाकर उस पूरे के पूरे सन्निपात बाहुल में कोई प्रधान, कोई पद, कोई पोस्ट, कोई मुख्य वक्ता, कोई छोटा वक्ता, कोई बड़ा वक्ता, ऐसा नहीं होता था। जिसको जो बात कहनी है अपना हाथ खड़ा करे, नंबर आएगा, अपनी बात कहेगा, सब बराबर बोलने वाले, सबका बराबर अधिकार। जिनको वहां चुना जाता था कि आप इस बात को सुने, इस पर जजमेंट करें, वो तभी तक के लिए रहते थे जब तक कि वो सभा चलती थी। सन्निपात बाहुल खत्म हुआ, जो चुने गए थे वो साधारण लोग हो गए, बात खत्म हो गई। वही तरीका यहाँ अपनाते हैं, इकट्ठे होते हैं। इकट्ठा होने के बाद में एक व्यक्ति को कहते हैं कि आज का ये सभापति रहेगा, सभा संभालेगा, संचालन करेगा, कह कुछ नहीं सकता, सिर्फ संचालन करेगा, जैसा बाबा साहब Ambedkar ने लोकसभा स्पीकर का पद बनाया हुआ है, ठीक वैसा। और जब सभा समाप्त हो जाती है वो पद भी खत्म हो जाता है, लोग अपनी समस्या रखते हैं, उस पर विचार विमर्श होता है। और जैसे पुराने समय में होता था कि कोई अगर वाद विवाद का विषय है तो जिसका वोट आधे से ज़्यादा आ गया वो बात मानी जाती थी, वो बात सबको मानी जाती थी।
तो हमारे यहाँ कोई मुख्य अतिथि नहीं, कोई प्रधान अतिथि नहीं, कोई अति विशिष्ट नहीं। ये बीमारी लोगों को तोड़ने में काम आती है। तो पहले मंच में नहीं होती थी, सब एक साथ बैठा करते थे, एक ही चबूतरे में बैठा करते थे, तो बराबर बैठा करते थे। जिसको बात कहनी है खड़े होकर बोल देगा, खड़े होकर बोला, बात कही, फिर बैठ गया। जिसको बात कहनी है खड़े होकर बोल देगा। तो जो अध्यक्षता करता था या जो चलाता था या जो पंच परमेश्वर था वो भी बैठा रहता था, उसको जो बात करनी है वो भी खड़े होकर कहता था। सबके नियम बराबर थे। वो नियम आज तक भी हमारी पंचायतों में चलते हैं, जो वही सिस्टम पुराना पुराना सन्निपात बाहुल का है। यहाँ भी उसी तरीके से उसी जगह से चलता है। इसलिए ये जो पद, ये जो वीवीआईपी कल्चर, ये वीआईपी कल्चर हमारे यहाँ नहीं होती। बहुत सारे जो लोग हैं जिनको वीआईपी बनने का शौक़ है, जिनको लगता है कि वो बड़ी बड़ी डिग्री लेके बहुत बड़े ज्ञानी हो गए हैं, जिनको लगता है कि समाज में उनको वीआईपी स्थान मिलना चाहिए, जिनको लगता है कि उनके आने के बाद पूरी सभा खड़े होकर उनका अभिनंदन करे, जिनको लगता है कि वो जो बोलें उनकी बात पे तालियां पड़नी चाहिए, जिनको लगता है कि जो उन्होंने कह दिया वो बिल्कुल सही है, उस पर कोई वाद विवाद नहीं होना चाहिए, चर्चा नहीं होनी चाहिए, जिनको लगता है कि अगर हम सभा में जाएंगे तो हमको ऊपर ही बैठना है, चाहे इधर से उधर हो जाए, जिनको ये लगता है कि हम सभा में जाएंगे तो सबसे ज़्यादा हम ही बोलेंगे और हमें बोलने नहीं दिया तो फिर हम नहीं जाएंगे, या हमारी बेइज्जती है। उन लोगों का यहाँ पुराने समय को याद दिलाते हुए अच्छी प्रकार से निवेदन किया जाता है कि ये सभा उस तरह की नहीं है, आप भी बाकी आम लोगों की तरह हैं, बाकियों के बराबर हैं। आपका भी जब नंबर आएगा आप हाथ उठाइए, जब आपका नंबर आएगा तो आप अपना बोलिए, अपनी बात रखिए। आप भी संविधान के अकॉर्डिंग सन्निपात बाहुल के अंदर उसके मान्य सदस्य हैं, जैसे बाकी मान्य सदस्य हैं। या सारे ही सारे गणमान्य, मान्य, सामान्य और समता में रहने वाले समण लोग हैं और सबका ओहदा और सबकी इज्जत यहाँ बराबर होती है। यहाँ भेदभाव और ऊंच नीच नहीं होता। इसलिए आप एक बार समण संघ की मीटिंग में आइए, समण संघ को देखिए। जूम पर रोज़ मीटिंग होती है आठ बजे, उसमें आइए, या अलग अलग शहरों में, गांव में मीटिंग लग रही है उसमें आइए। यहाँ कुछ फ़ोन नंबर दिए हुए हैं, आपको अगर समण संघ में आके देखना है देखिए ज़रूर। तो इस फ़ोन नंबर पर फ़ोन कीजिए, कोई ना कोई आपको लिंक दे देगा, आप उसमें जुड़िए। और कोई पैसा कभी यहाँ पब्लिक से नहीं लिया जाता और ना ही कभी ज़िंदगी में लिया जाएगा। लोगों को जुड़ने के लिए पैसे की आवश्यकता नहीं होती। पुराने समय में भी जो सन्निपात बाहुल होता था उसमें पैसे नहीं इकट्ठे होते थे, हाँ, जब लोगों को भूख लगती थी तो अपना वो कपड़े में बांध के रोटी लाते थे और लंबी अगर सभा खिंच जाए तो बीच में रोटी खा लेते थे और दो रोटी फालतू लेके आते थे ताकि दूसरे व्यक्ति को भी दे सकें, शेयर कर सकें। वही नियम यहाँ एडॉप्ट किया गया है। तो आप समाज के S C, S T, O B C के अगर भला करना चाहते हैं या उसके भले में लगे हैं या पहले से बहुत काम कर रहे हैं या मायूस हो गए हैं कि कोई रिजल्ट नहीं आता या हताश हो गए हैं या निराश हो गए हैं या थक गए हैं या संगठनों से परेशान हो गए हैं या पैसे देते देते कंगाल हो गए हैं या इस बात से परेशान हैं कि संगठन वाले पचास झूठ बोलते हैं और एक भी काम ठीक से नहीं हो रहा है, तो आप समण संघ में एक बार आइए, ट्राई कीजिए। आपकी निराशा हंड्रेड परसेंट यहाँ दूर होगी, एक आशा की किरण आपको दिखाई देगी, आपके अंदर रक्त का संचार होगा, आपको फिर उल्लास आएगा, आपको फिर उम्मीद जगेगी। ऐसा विश्वास सन्निपात बाहुल की मीटिंग में पहले भी आता था और फिर आएगा। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
Sangham saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Sadhu sadhu.